हेलो क्लास, अभी तक हमने मैथ्स के फोर ऑपरेशंस किए थे, addition, subtraction, multiplication and division. अभी तक हम ये कर चुके हैं, ठीक है। अब हम इसकी वर्ड प्रॉब्लम्स भी कर चुके हैं, लेकिन वो कैसे की हमने कि जो चैप्टर हमारा स्टार्ट हुआ हमने उसी से रिलेटेड हमने वर्ड प्रॉब्लम्स की। लेकिन क्या होता है कि जब एग्ज़ाम में आते हैं क्वेश्चंस तो हमें ये नहीं पता होता कि ये कौन से चैप्टर से है, इसमें एडिशन होगा, सब्ट्रैक्शन होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा या डिवीजन होगा, ठीक है। हमें ये कई बार हमें कंफ्यूजन हो जाती है कि अब इसमें क्या करना है हमने। उसके लिए सबसे पहले हम एक बार रिवीजन करते हैं कि एडिशन क्या होता है। एडिशन होता है putting together two और मोर थिंग्स, कि दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को एक साथ करना, उसे क्या बोलते हैं? एडिशन। जब हम बोलते हैं ना कि मेरे पास टू इरेजर्स हैं, मेरे पास थ्री पेंसिल्स हैं, तो बताओ मेरे पास टोटल कितनी इरेजर्स और पेंसिल्स हुई? तो हम क्या करेंगे यहाँ पे? एडिशन, कि मेरे पास टू इरेजर्स हैं और थ्री पेंसिल्स हैं, तो टोटल कितनी हो गई मेरे पास? फाइव। तो ये होती है putting together two और मोर थिंग्स, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को एक साथ बताना कि मेरे पास टोटल कितना है, तब हम क्या करते हैं? एडिशन करते हैं। अब, अब नेक्स्ट है हमारा सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन क्या होता है? एडिशन का opposite, taking away something from given number और अमाउंट, कि हमारे पास कुछ अमाउंट होती है या कोई चीज़ होती है, उसमें से हम कोई चीज़ टेक अवे कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास यहाँ पे ये सब सामान है मेरे पास, ठीक है, मेरे पास ये सामान है और मैं ये भी पेन रख देती हूँ। मेरे पास कितना है? One two three four five. मेरे पास कितना सामान है? फाइव चीज़ें हैं मेरे पास टोटल। उसमें से मैंने टू चीज़ें टेक अवे कर दी, मतलब टू चीज़ें मैंने निकाल दी हैं। तो बताओ मेरे पास कितनी बची? वन टू थ्री, मतलब टोटल अमाउंट में से, टोटल नंबर में से मैंने कुछ चीज़ें बाहर निकाल दी। तो बताओ अब मेरे पास कितनी बची, कितना लेफ्ट, लेफ्ट ओवर हुआ? वन टू थ्री, मतलब फाइव चीज़ों में से मैंने टू जब बाहर निकाल दी तो मेरे पास थ्री चीज़ें बच गई। तो ये, ये यहाँ पे क्या हुआ? सब्ट्रैक्शन। ये यहाँ पे क्या हुआ? सब्ट्रैक्शन, ठीक है। Now comes to the multiplication. अब मल्टीप्लिकेशन क्या होता है? रिपीटेड एडिशन, कि एक ही चीज़ को हम बार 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 रिपीट करते हैं, बार बार ऐड करते हैं, ऐड करते हैं अप टू सम नंबर्स। तब हमें क्या होता है कि कई बार हमें कंफ्यूजन हो जाती है कि हमने कितनी बार ऐड कर ली उस चीज़ को, हम भूल जाते हैं। तो उसके लिए क्या बनाया है? मल्टीप्लिकेशन, कि जब एक ही नंबर को हम बार बार ऐड करते हैं तो उसकी जगह पे हम एडिशन करने की जगह पे हम क्या करेंगे? मल्टीप्लिकेशन करेंगे।
ऐसे ही क्या है? डिवीज़न। डिवीज़न क्या होता है? रिपीटेड सब्ट्रैक्शन। जैसे एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑपोजिट है, ऐसे ही मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न आपस में ऑपोजिट है। ये रिपीटेड एडिशन है और ये रिपीटेड सब्ट्रैक्शन है। अब डिवीज़न क्या होता है कि जब हमने एक ही चीज़ को, एक ही नंबर को बार बार माइनस करना होता है तो हम क्या करते हैं? भूल जाते हैं कई बार कि मैंने कितनी बार माइनस कर दिया है। तो उसके लिए क्या आता है? डिवीज़न आता है। डिवीज़न मतलब डिस्ट्रीब्यूशन। जब हमने कुछ चीज़ें डिवाइड करनी होती हैं, कुछ चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट करनी होती है, जैसे मेरे पास, जैसे मेरे पास टेन कैंडीज हैं, राइट, और मुझे वो फाइव पर्सन्स में डिवाइड करनी है, मतलब मैंने डिस्ट्रीब्यूट करना है उसे कि मैंने सबको देनी है, इक्वली देनी है। तो मैं क्या करूँगी, मैं क्या करूँगी, सबसे पहले फर्स्ट कैंडी फर्स्ट पर्सन को, नेक्स्ट कैंडी सेकंड पर्सन को, नेक्स्ट कैंडी थर्ड पर्सन को, ऐसे अप टू मैं ऐसे अपनी टेन की टेन कैंडीज डिवाइड कर दूँगी, डिस्ट्रीब्यूट कर दूँगी। तो ये क्या होता है? डिवीजन। अब जैसे आपकी एक्टिविटी इलेवन है, ये एक्टिविटी इलेवन है आपकी मिक्स्ड वर्ड प्रॉब्लम, मतलब आपकी जो वर्ड प्रॉब्लम्स है, वर्ड प्रॉब्लम क्या होती है, जो हमें स्टेटमेंट फॉर्म में होती है, ठीक है। ये हमें अब हमें यहाँ पे पता करना है कि अब हम यहाँ पे एडिशन करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे, मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन। उसके लिए सबसे पहले हम स्टेटमेंट को अच्छे से रीड करेंगे, उसको समझेंगे कि वो स्टेटमेंट में कह क्या रहे हैं, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि अब इसमें क्या होगा। जैसे आपकी फर्स्ट है, a shopkeeper sells seventy two shirts in a day. इसका मतलब क्या हुआ, एक शॉपकीपर एक दिन में सेवेंटी टू शर्ट्स सेल करता है, ठीक है। How many shirts does he sell in twenty four days? तो बताओ ट्वेंटी फोर डेज में वो कितनी शर्ट्स सेल करेगा, यानी कि एक एक डे में कितनी करता है, सेवेंटी टू, तो ट्वेंटी फोर डेज में क्या करेगा, कैसे करेगा, क्या आप क्या करोगे फर्स्ट डे, जैसे ये मैंने यहाँ पे लिखा है, a shopkeeper sells shirts in a day, एक दिन में वो कितनी करता है, सेवेंटी टू, पर टोटल नंबर ऑफ डेज कितने हैं, कितने दिन करी उसने आ, सेल करी, ट्वेंटी फोर डेज। तो क्या होगा, फर्स्ट डे भी उसने सेवेंटी टू करी, सेकेंड डे भी सेवेंटी टू, थर्ड डे भी सेवेंटी टू, फोर्थ डे भी सेवेंटी टू, ठीक है, फिफ्थ डे भी सेवेंटी टू, सिक्स डे भी सेवेंटी टू, ऐसे करके seventh, eighth, ninth, tenth, eleven to twenty days, फिर ट्वेंटी फर्स्ट डे भी seventy two, twenty second day भी seventy two, twenty third day भी seventy two, twenty fourth day भी सेवेंटी टू। ये तो बहुत सारे सेवेंटी टूज हो गए, है ना। क्या हो गया ये ट्वेंटी फोर डेज का हमने seventy two plus seventy two plus seventy two ऐसे किया। तो इसके लिए क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, रिपीटेड एडिशन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं हम, रिपीटेड एडिशन। तो रिपीटेड एडिशन मतलब एक ही नंबर को हम बार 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 ऐड कर रहे हैं। तो रिपीटेड एडिशन मतलब क्या होता है हमारा, मल्टीप्लिकेशन। करने का तो आप ऐसे भी कर सकते हो, 72 को 24 टाइम्स ऐड कर सकते हो, है ना। पर कई बार क्या होता है कि अगर हमने 23 टाइम्स कर दिया तो भी हमारा आंसर गलत, बीच में एक भी दिन मिस हो गया तो भी हमारा आंसर गलत। तो उसके लिए क्या बना है, जब हम लिखेंगे a shopkeeper sell shirts in a day, एक दिन में वो 72 बेच देता है, total number of days 24 है, मतलब 24 डेज वो बेच रहा है, हर दिन वो 72 72 सेल कर रहा है। तो बताओ 24 डेज तक उसने कितनी सेल कर दी, टोटल कितनी सेल। तो क्या करेंगे हम, 72 मल्टीप्लाई 24। बार बार 72 को प्लस करने की बजाय हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अंडरस्टैंड? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, एक ही नंबर को बार बार ऐड करना है। तो ये, ये वाला मेथड तो बहुत गलत हो जाएगा, वैसे तो सही है लेकिन यहाँ पे मिस्टेक होने के बहुत चांसेस हैं। बट ये वाला अगर आपको मल्टीप्लिकेशन आता है तो ये वाला आपके लिए इजी है, 72 मल्टीप्लाई बाय 24। अब आपका जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, Anusha went to the market with rupees 3250। Anusha market में गई है, उसके पास कितने रुपीज हैं, 3250। He spent rupees 2738 और उसने कितने खर्च कर दिए, स्पेंट का मतलब होता है खर्च करना, तो कितने खर्च कर दिए, 2738। How much money is left with her, बताओ उसके पास कितनी मनी बची। अब मार्केट तो आप भी जाते हो, सब जाते हैं मार्केट, तो, तो मार्केट में क्या करते हो, कई बार आप टेन रुपीज़ लेकर जाते हो, जैसे आपने स्टेशनरी की शॉप पे जाना है, आप कितने रुपीज़ लेकर गए, टेन रुपीज़ लेकर गए घर से, और आपने सिक्स रुपीज़ क्या कर दिए, सिक्स रुपीज़ खर्च कर दिए, यानी कि सिक्स रुपीज़ की आपने इरेजर और शॉर्पनर ले लिया, तो टोटल आपके सिक्स रुपीज़ आपने खर्च कर दिए। बताओ आपके पास कितने बचे, तो क्या होगा, टेन से कम बचेंगे, है ना, क्योंकि सिक्स रुपीज़ तो आपने स्पेंड कर दिए, खर्च दिए। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, माइनस करेंगे, ठीक है। जैसे आपके पास फोर रुपीज़ थे, या फिर ऐसे मानो आपके पास फोर कैंडीज थी और मैंने आपसे वन कैंडी मांग ली, आपके पास फोर कैंडीज थी और मैंने आपसे वन कैंडी मांग ली, तो बताओ कितनी कैंडीज रह गई आपके पास, थ्री। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, सब्ट्रैक्शन किया, क्योंकि मैंने कोई चीज आपसे ले ली है। ऐसे ही Anusha has money rupees three thousand two hundred fifty, she spent rupees this और मनी लेफ्ट, तो उसके पास कितनी मनी बची होगी, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पे करेंगे सब्ट्रैक्शन। अंडरस्टैंड? नेक्स्ट, Jayanti sticks six pictures on a page. Jayanti ने एक पेज पे सिक्स पिक्चर्स पेस्ट की। How many pages does she need to stick six hundred seventy two pictures? उसको कितने पेजेस की नीड है? अब देखो, जयंती ने एक पेज पे कितनी करी? सिक्स, ठीक है। टोटल पिक्चर्स उसके पास कितनी है? Six hundred seventy two. अब वन पेज पे सिक्स करी, नेक्स्ट पे भी सिक्स, थ्री पे भी सिक्स, फोर्थ पेज पे भी सिक्स, फाइव पेज पे भी सिक्स, ऐसे ऐसे करके वो सिक्स सिक्स करती गई, ठीक है। तो कहते हैं बताओ कि उसको कितने पेजेस की नीड पड़ेगी, यानी कि वो क्या कर रही है, हर पेज पे सिक्स सिक्स पे, पे, पिक्चर्स चिपका रही है। तो इसका मतलब वो क्या कर रही है, डिस्ट्रीब्यूट कर रही है उस चीज़ को। वो क्या कर रही है, अपने जो पिक्चर्स, टोटल पिक्चर्स है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, six hundred seventy two divide by six, तो हमें पता चल जाएगा कि कितने पेजेस पे वो पेस्ट करेगी, कितने पेजेस उसको चाहिए। Understand? Next, there are one thousand two hundred fifty six girls and one thousand eight hundred thirty eight boys in a school. What is the total number of students in the school? अब क्या होता है कि आपकी क्लास में फोर गर्ल्स हैं और थ्री बॉयज हैं, ठीक है, फोर गर्ल्स हैं, थ्री बॉयज हैं, तो बताओ आपकी क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं? तो हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे, नंबर ऑफ बॉयज को और नंबर ऑफ गर्ल्स को हम ऐड करेंगे, ठीक है। फोर प्लस थ्री क्या होता है, सेवन। ऐसे ही यहाँ पे क्या है, number of girls this one and number of boys this one. तो बताओ टोटल स्टूडेंट्स क्या है, स्टूडेंट्स में तो गर्ल्स भी आ जाते हैं और बॉयज भी आ जाते हैं, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या होंगे, दोनों का प्लस, क्योंकि हमने क्या बोला था कि एडिशन क्या होता है, putting together two और मोर थिंग्स, कि उन्होंने टोटल पूछा है, टोटल पूछा है तो हम प्लस करेंगे क्योंकि डिफरेंट चीजें हैं ये, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे प्लस करेंगे। ऐसे ही नेक्स्ट है, a pack of biscuits cost rupees fifteen, ठीक है, एक बिस्किट्स का पैक है वो फिफ्टीन रुपीज का आता है। How much will eighty two such packs cost? अब आपने एक बिस्किट का पैक खरीदा वो था फिफ्टीन रुपीज का, अगर आपने एटी टू पैक्स खरीदने हैं तो आपको कितनी बार फिफ्टीन देना पड़ेगा, एटी टू टाइम्स देना पड़ेगा। कितनी बार? देखो फर्स्ट पैक का फिफ्टीन, सेकंड पैक का fifteen, third, fourth, up to eighty two. तो क्या हो गया ये फिफ्टीन फिफ्टीन क्या हो गया, बार बार ऐड हो रहा है, क्या हो रहा है, बार बार ऐड हो रहा है, यानी कि रिपीट हो रहा है। तो बार बार ऐड करने की बजाय, यानी कि फिफ्टीन को हम एट्टी टू टाइम्स ऐड करने की बजाय हम क्या करेंगे, फिफ्टीन को हम एट्टी टू से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, ये आप ऐसे ज़रूरी नहीं है बेटा, एक बार स्टेटमेंट समझ में आ जाए तो आप क्या कर सकते हो कि एक छोटा डिजिट लेके भी सोच सोच सकते हो। अगर मेरे पास टेन पेंसिल्स हैं और हर पेंसिल सिक्स रुपीज़ की है तो बताओ टोटल कितनी कॉस्ट होएगी? तो हम क्या करेंगे? मल्टीप्लाई करेंगे। यानी कि क्या करेंगे हम? क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। ठीक है, नेक्स्ट है the school library has eight thousand forty eight books in English, Hindi, maths and EVS. एक स्कूल लाइब्रेरी में इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, ईवीएस की टोटल बुक्स मिला के कितनी बुक्स हैं? Eight thousand forty eight. If the number of books is same in all subjects, find the number of books in each subject. कहते अगर, इफ का मतलब होता है अगर, if the number of books is same, अगर मैं इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स और ईवीएस की बुक्स की नंबरिंग सेम है, यानी कि अगर इंग्लिश की बुक्स फोर है तो हिंदी की भी फोर होंगी, मैथ्स की भी फोर होंगी, ईवीएस की भी फोर होंगी। तो बताओ find the number of books in each subject. तो बताओ कि हर सब्जेक्ट की कितनी बुक्स हो सकती हैं, यानी कि अगर सेम नंबर है तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, total number of books this one. अब टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट कितने हमारे, English, Hindi, maths, EVS. English, Hindi, maths, EVS, four subjects हैं। तो number of books in each subject क्या होगा, तो हम कैसे करेंगे इसको, तो हम क्या करेंगे, eight thousand forty eight divide by four. जब हम इसको फोर से डिवाइड करेंगे तब हमें पता चलेगा कि हर सब्जेक्ट की लाइब्रेरी में कितनी बुक्स पड़ी हैं। बेटा ये थोड़ा सा जो टॉपिक है ये पहले सबसे पहले तो आपकी रीडिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो रीडिंग करते हो, चाहे वो इंग्लिश की है, ईवीएस की है, हिंदी की है, कहीं भी रीडिंग करते हो तो वो बहुत ज़रूरी होता है कि आपको वो जो चीज़ लिखी हुई है वो कितनी समझ में आती है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, स्टेटमेंट को अच्छे से रीड करना है, उसको समझना है, अपने ऊपर लेकर देखना है, उसके बाद डिसाइड करना है कि whether there is a addition, subtraction, multiplication और डिवीजन। हम एक बार फिर रिपीट।